नमस्कार। क्लास एट मैथ्स के चैप्टर संख्याओं के साथ खेलना, अर्थात Playing With Numbers के एमसीक्यू क्वेश्चन को प्रस्तुत कर रहा हूँ। यह प्रश्न आ, क्लास एट बोर्ड जो पिछले वर्षों में हुए हैं और कुछ छात्रवृत्ति प्रतियोगिता परीक्षाएँ जैसे कि राष्ट्रीय साधन सह सेवा सॉरी राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति से लिए गए हैं। तो प्रश्न संख्या एक, एक संख्या PQ के अंकों का स्थान पलटने पर QP संख्या प्राप्त होती है, वह संख्या होगी। तो चलिए इसे हम लेते हैं, एक संख्या मान लेते हैं, दो अंकी संख्या चौंतीस। तो इसका व्यापक रूप क्या हो जाएगा? आ, दस गुना तीन जोड़ चार, और इस के अंकों का अगर पलट दें तो ये तैंतालीस हो जाएगा और ये इसका व्यापक रूप होगा दस गुना चार जोड़ तीन। तो यहाँ जो संख्या दी गई है वो है PQ, यानी थ्री के जगह हम लेते हैं P और फोर के जगह Q। तो इसे जब पलटते हैं तो ये QP हो जा रही है, QP यानी Q के जगह क्या है चार और P के जगह थ्री। तो इसका व्यापक रूप कैसे हो जाएगा? टेन क्यू प्लस पी, आप मिला के देख लें तो यह हमारा आंसर क्या आ जाएगा, चौथा number ten Q plus P. Question number two देखें, एक्स वाई एक संख्या है, इसके लिए कौन कथन सही है? तो फिर हम यही उदाहरण उदाहरण लेते हैं चौंतीस का। तो तीन के जगह हम x मान ले और चार के जगह y, जो जनरल रूप होता है, तो ये संख्या हो जाएगी एक्स वाई। तो इसे हम कैसे लिखेंगे, टेन एक्स प्लस वाई, है ना। तो ये हमारा आ, कौन सा आंसर है, option number two. Question number three है टू ए इंटू ए और इसका जो गुणनफल आ रहा है वो ट्वेल्व ए, तो एक एक का मान क्या होगा? तो यहाँ पर हम बारी बारी से ऑप्शन को बैठाएँगे तो हमारा हल आराम से निकल जाएगा। तो पहला ऑप्शन है छह, तो यहाँ पर देखिए छह बैठाते हैं, तो ये क्या होता है, छह छह छत्तीस का छह, हाथ में रहा तीन, हासिल तीन, तो छह दूना बारह और तीन पंद्रह, तो लेकिन यहाँ तो ट्वेल्व है, यहाँ पर ये पंद्रह आ जा रहा है, तो ये नहीं है, तो ये गलत है। तो अब अगला देखते हैं, फाइव बैठाते हैं, तो यहाँ फाइव, पाँच गुना पाँच कितना होता है, पच्चीस का पाँच हाथ में हासिल रहा दो, पाँच गुना दस और दो बारह, तो ये बारह देखिए आ गया यहाँ। और ये शर्त भी पूरा हो रहा है, ये पाँच, ये पाँच, तो ये भी पाँच, देखिए ये पाँच पाँच, ये भी पाँच, तो हमारा यहाँ पर आंसर है ऑप्शन नंबर टू फाइव। अब आगे चेक करने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए three one A plus one A three, तो यहां भी हम वही ट्रिक अपनाएंगे, एक एक करके ऑप्शन हम बैठाते जा रहे हैं, तो ये ज्यादा आसान ट्रिक होगा, इसमें ज्यादा दिमाग खपाने की बजाय हम एक एक ऑप्शन को बैठाएंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो हम पहला ऑप्शन बैठाते हैं, आ, पहला ऑप्शन है सिक्स, तो वन सिक्स थ्री, अब इसको जोड़ के देखते हैं क्या आता है, छह तीन नौ, अब आगे जोड़ने की जरूरत नहीं है, यहां तो वन है अर्थात ये नहीं है। अब दूसरा देखते हैं, थ्री वन ये सेवन बैठाते हैं, तो यहां वन सेवन और थ्री, तो ये सात तीन दस का शून्य, देखिए यहां पर एक है इकाई में, यहां शून्य आ रहा है, तो यह ये भी आ, नहीं होगा। तो अब तीसरा देखते हैं, आ, तीसरा है एट, तो ये वन एट थ्री, अब इसे जोड़ते हैं तो देखिए आठ तीन ग्यारह का एक, हाथ में रहा एक, आठ एक नौ एक दस का शून्य, हाथ में रहा एक, तीन एक चार और एक पांच, इसका मतलब ये ए का मान क्या आएगा आठ, तो ये हो गया। अब क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, तो यहां क्या है पी क्यू इंटू सिक्स और इसका गुणनफल आ रहा है चार सौ अड़सठ, तो इसमें पी तथा क्यू का मान बताना है। तो आइए इसे भी हल करते हैं, पी क्यू इंटू सिक्स। अब छह से कितना को, छह से हम कितना का गुना करें कि फिर हमको आठ आ जाए, तो एक एक करके लेते हैं, एक करेंगे तो छह का छह हो जाएगा, दो करेंगे तो छह दूनी बारह, अगर क्यू का मान तीन लेंगे तो छह तिहाई अट्ठारह, आठ आता है यहां पर, है ना। तो यहां पर तीन लेके देखते हैं, तो छह तिहाई अट्ठारह का आठ, हाथ में रहा एक, तो छह का आ, फिर पी में कितना हो सकता है कि छियालीस हो जाए। तो अधिकतम संख्या जो हम ले सकते हैं तो ये होता है नौ, तो छह नमा चौवन और तीन हो जाएगा, आ, एक हो जाएगा, सॉरी छह तीन अठारह का आठ है, एक है, तो छह नमा चौवन और एक पचपन यहां हो जाता है, एक अगर लेते हैं तो, तो हम एक आ, हाँ, जब हम नौ लेते हैं तो आठ लेंगे तो छः अट्ठे अड़तालीस और एक उनचास हो जाता है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ तो छियालीस है, और थोड़ा कम लेते हैं सात, तो सात छक बयालीस और, और एक तैंतालीस, तो ये हो जाता है फोर थ्री एट, लेकिन यहाँ है फोर सिक्स एट। अब और कम लेंगे तो ये तो और कम होता जाएगा, अर्थात हम ये तीन नहीं ले सकते हैं। तो आ, तो अब हम आ, और क्या यहाँ पर ले, तीन के बाद अगर हम चार लेते हैं, यहाँ चार लिखते हैं तो छह चौके चौबीस होता है, चार आ जाता है, नहीं हो सकता है। पांच लेंगे छह पचे तेईस, छह लेंगे छह छह छत्तीस यानी छह आएगा इकाई में, सात लेंगे छह सते बयालीस यानी दो आएगा इकाई में, आठ लेते हैं तो फिर आठ छह अड़तालीस आता है, देखते हैं इसको, तो छह अठे अड़तालीस का आठ हाथ में रहा, हाथ में हासिल कितना रह गया चार। अब यहां P का मान क्या बैठाएंगे, तो फिर देखते हैं एक एक करके, छह एका छह, चार करेंगे दस हो जाएगा, नहीं छियालीस आना है, दो बैठाते हैं छह दूनी बारह, चार सोलह हो जाता है, ये भी नहीं होगा, तो तीन बैठाते हैं छह तिया अट्ठारह, चार बाईस, नहीं और ज्यादा चाहिए, आ, पांच करते हैं छह पचे तीस और चार चौंतीस, नहीं ये भी नहीं होगा, तो उसके बाद छह, छह छह छत्तीस और चार चालीस, और थोड़ा ज्यादा लेना होगा, तो सात लेते हैं यहां पर, तो सात छह बयालीस और चार छियालीस से तो आ जा रहा है, है ना। तो हमारा देख रहे हैं कि यहां पर Q कितना आ गया, Q आ गया, सॉरी Q आ गया आठ और P कितना आ गया सात। तो देखिए ये दूसरा नंबर है सात और आठ। तो इस तरह के प्रश्नों में हम इसी तरह से चेक करेंगे तो हमारा आराम से निकल जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, संख्या ए बी सी के लिए कौन सही है। तो ये ए बी सी का अर्थ ये हो गया, मान लीजिए दो सौ तैंतालीस, देखिए तीन अंक की संख्या है, है ना। तो इसको अगर हम व्यापक रूप में लिखेंगे तो हम कैसे लिख सकते हैं, एक सौ गुना दो जोड़ दस गुना चार जोड़ तीन, यही व्यापक रूप हो जाएगा। अब इसे ही ले लेते हैं ए बी सी, तो यहाँ एक सौ और ए की जगह दो की जगह क्या लिखें, ए, तो ए हो गया, जोड़ दस, ये बी हो गया और ये सी। तो ये जनरल फॉर्म जो होता है तीन अंकीय संख्याओं का, वो होता है hundred A plus ten B plus C, या ए बी सी की जगह एक्स वाई जेड भी हो सकता था।
तो ये हमारा आंसर कौन सा होगा? Four number. Question number seven, thirty nine का व्यापक रूप है। तो इससे पहले हम लोग हम लोगों ने व्यापक रूप देखा था। तो यहाँ पर क्या आ सकता है? देखिए ये नौ दहा नब्बे हो जाएगा तो तिरानवे हो जाएगा, दस नमा नब्बे और तीन तिरानवे हो जाएगा। यहाँ पर देखिए दस तिहाई तीस और नौ उनचालीस, तो यही हमारा व्यापक रूप होगा। क्वेश्चन नंबर एट, दस गुना शून्य जोड़ शून्य का सामान्य रूप है। तो दस गुना शून्य करेंगे तो ये शून्य हो गया और ये भी शून्य, तो शून्य जोड़ शून्य शून्य हो गया। तो हमारा आंसर कौन सा है? ये चौथा नंबर। क्वेश्चन नंबर नाइन, यदि x, ये x है, x to seven y, ये जैसा चार अंक की संख्या है जो नौ से ठीक ठीक विभाजित होती है, तब x प्लस वाई का न्यूनतम मान होगा। मतलब ये x और y दोनों जोड़ की कितना होना चाहिए। तो हमें यह जानना होगा कि कोई भी संख्या 9 से विभाजित होती है, इसकी जांच क्या है, कैसे हम जानेंगे। तो इसके लिए जांच आप नोट कर लें। यदि संख्या के अंकों का योग 9 से विभाजित हो तो वह संख्या भी 9 से विभाजित होती है। फिर से आप नोट करें, आ, फिर से सुन लें। यदि किसी संख्या के अंकों का योग 9 से विभाजित होता है ठीक ठीक, तो वह संख्या भी 9 से विभाजित होगी। तो क्या करेंगे हम, इसके अंकों को जोड़ेंगे। तो अंक को जोड़ेंगे तो x plus two plus seven plus y, तो ये सात दो नौ हो जाएगा, आप प्लस x प्लस वाई। तो अब यहां हम देखेंगे कि 9 में और 9 में और कितना जोड़ें कि वो 9 से विभाजित हो जाए। अगर 9 में हम यहां पर 1 जोड़ते हैं तो 10 होगा, 2 जोड़ते हैं तो 11 होगा, 9 से विभाजित नहीं होता है। 9 में अगर 3 जोड़ेंगे तो कितना होगा, 12, ये भी नहीं होगा। 9 में 4 जोड़ेंगे तो 13 नहीं होगा। तो इस तरह से हम कर देखते हैं कि 9 में जब हम 9 जोड़ते हैं तो ये 18 होता है, जो 9 से विभाजित होता है। अर्थात ये x प्लस वाई का मान कितना होना चाहिए, 9 होना चाहिए। ये अलग है कि हम x में क्या लेंगे, y में लेंगे क्या लेंगे, ये नहीं पूछा गया है, दोनों का जोड़ के। तो दोनों का जोड़ के हमको कितना देना होगा, वहां 9 देना होगा, तभी ये जो संख्या है वो 9 से विभाजित होगी।
क्वेश्चन नंबर टेन, यदि three four x six eight एक ऐसी संख्या हो जो नौ से विभक्त हो तो x का छोटे से छोटा मान होगा। तो ये भी क्वेश्चन नंबर नाइन की तरह ही है, तो इसके भी अंकों को हम जोड़ते हैं। Three plus four plus x plus six plus eight. तो यहां पर देखिए तीन और चार सात, तीन और चार सात और छह तेरह, और तेरह और आठ इक्कीस। तो ये हो गया इक्कीस प्लस एक्स। तो इक्कीस में हम और कितना जोड़ें कि ये नौ से विभाजित हो? बहुत आसान है। अगला जो नौ से विभाजित होना है इक्कीस के बाद वो है सत्ताईस, तो नौ तिया सत्ताईस होता है। तो इक्कीस में और कितना जोड़ेंगे हम? छह जोड़ेंगे तो ये सत्ताईस हो जाएगा। तो अर्थात हमारा आंसर क्या है? ये चौथा नंबर छह। आशा है कि इन प्रश्नों का जो एक्सप्लेनेशन, जो सॉल्यूशन हमने बताया वो आपको समझ में आ गया होगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य सब्सक्राइब करें। आ, इस तरह के और बहुत सारे वीडियो जल्द ही आ, डाले जाएंगे। धन्यवाद।